ये माल लेना कि पूरी साहली ऐसा है? क्या हो सोचना सही है? जी नहीं, मेरे पहरे देश्वासियो बिल्कुल नहीं. एक साल में एक चुनोती आए या पचास चुनोती आए, नंबर कम ज्यादा होने से वो साल खराब नहीं हो जाता. भारत का इतिहास ही आपदाओं और चुनो करने का रहा है. सैंक्डों वर्सों तक अलग-अलग आकरांताओं ने भारत पर हमला किया. उसे संकटों में डाला. लोगों को लगता था कि भारत की समरचना ही नश्ट हो जाएगी, भारत की संस्कृती ही संभापत हो जाएगी. लेकिन इन संकटों से भारत और भी भव्य ह हो कर सामने आया. साथियों, हमारी यहां कहा जाता है, स्रजन शास्वत है, स्रजन निरंतर है. मुझे गीत की कुछ पंक्तिया याद आ रही हैं. यह कल-कल छल-छल बहती, क्या कहती गंगा धारा. युग-यूग से बहता आता, यह पुन्य प्रवाह हमारा. उसी गीत में आगे आता है, क्या उसको रोक सकेंगे? मिटने वाले मिट जाएं. कंकड पत्थर की हस्ती, क्या बाधा बन कर आए? भारत में भी जहां एक तरब बड़े-बड़े संकट आते गए, वहीं सभी बाधाओं को दूर करते हुए, अनेकों अनेक स्रजन भी हुए. नए साहित्य रचे गए, नए अनुसंधान हुए, नए सिध्धांद गड़े गए, यानी संकट के दवरान भी हर क्षेत्र में स्रजन की प्रक्रिया जारी रही, और हमारी संस्कृती पुष्पीत पलवित होती रही. देश आगे बढ़ता ही रहा. भारत ने हमेशा संकटों को सफलता की सीध्यों में परिवर्तित किया है. इसी भावना के साथ हमें आज भी इन सारे संकटों के बीच आगे बढ़ते ही रहना है. आप भी इसी विचार से आगे बढ़ेंगे, 130 करोड देश वासी आगे बढ़ेंगे, तो यही सार देश के लिए नए किर्तिमान बनाने वाला साल साबित होगा. इसी चार में देश नए लक्ष प्राप्त करेगा, नई उडान भरेगा, नई उचाईयों को छूएगा. मुझे पुरा विश्वास, 130 करोड देश वास्यों की शक्ति पर है. आप सब पर है. इस देश की महान परंपरा पर है. मेरे प्यारे देश वास्यों, संकट चाहें जितना भी बड़ा हो, भारत के संस्कार निश्वार्थ भाव से सेवा की प्रेणा देते हैं. भारत ने जिस तरह मुश्किल समय में दुनिया की मदद की, उसने आज शान्ति और विकास में भारत की भूमिका को और मजबूत किया है. दुनिया ने इस दोरान भारत की विश्व बंदूत्व की भावना को भी महसूस किया है. और इसके साथ ही दुनिया ने अपनी संप्रभूता और सीमाओं की रक्षा करने के लिए भारत की ताकत और भारत के कमिट्मेंट को भी देखा है. लदाख में भारत की भूमी पर आँख उठा कर देखने वानों को करारा जवाब मिला है भारत मित्रता निभाना जानता है तो आँख में आँख डाल कर देखना और उचीत जवाब देना भी जानता है हमारे वीर सैनिकों ने दिखा दिया है कि वो कभी भी मा भारती के गवरों पर आँच नहीं आने जाएंगे साथियों लदाख में हमारे जो वीर जवान शहीद हुए हैं उनके शावरिय को पुरा देश नमन कर रहा है सरधांजली दे रहा है पुरा देश उनका कृतग्या है उनके सामने नतमस्तक है इन साथियों के परिवारों के तरह ही हर भारतिय इने खोने का दर्द भी अनुहो कर रहा है अपने वीर सपुतों के बलिदान पर उनके परिजनों में गर्व की जो भावना है देश के लिए जो जज्वा है यही तो देश की ताकत है आपने देखा होगा जिनके बेटे शहीद हुए वो माता-पिता अपने दूसरे बेटों को भी घर के दूसरे बचों को भी सेना में भेजने की बाद कर रहे हैं बिहार के रहने वाले शहीत कुंदरकुवार के पिताजी के शब्द तो कानों में गुञ रहे हैं वो कह रहे थे अपने पूतों को भी देश की रक्षा के लिए सेना में भेजूंगा यही होसला हर शहीत के परिवार का है वास्तों में इन परिजनों का त्याग भुजनी है भारत माता की रक्षा के जिस संकल्प से हमारे जवानों ने बलिदान दिया है उसी संकल्प को हमें भी जीवन का धेव बनाना है हर देश वासी को बनाना है हमारा हर प्रयास इसी दिशा में होना चाहिए जिससे सीमाओं की रक्षा के लिए देश की ताकत भड़े देश और अधिक सक्षम बने, देश आत्मनिर भर बने यही हमारे शहीदों को सच्ची सद्धान ले भी होगी मुझे असम से रजिनी जी ने लिखा है तो उन्होंने पुर्वी लदाक में जो कुछ हुआ वो देखने के बाद एक प्रण लिया है प्रण यह कि वो लोकल ही खरी देंगे, इतना ही नहीं लोकल के लिए वोकल भी होगी ऐसे संदेश मुझे देश के हर कौने से आ रहे हैं बहुत से लोग मुझे पत्र लिख कर बता रहे हैं कि वो इस और बढ़ चले हैं इसी तरह तमिन्नाडु के मदुराई से मोहन रामामूर्थी जी ने लिखा है कि वो भारत को डिफेंस के ख्षेतर में आत्मंदेर भर बनते हुए देखना चाहते हैं साथियों, आजादी के पहले हमारा देश डिफेंस सेक्टर में दुनिया के कई देशों से आगे था हमारे यहां अनेको ओर्डिनन्स फेक्टरिया होती थी उस समय कई देश जो हमसे बहुत पीशे थे वो आज हमसे आगे हैं आजादी के बाद डिफेंस सेक्टर में हमें जो प्रयास करने चाहिए थे हमें अपने पुराने अनुभावों का जो लाब उठाना चाहिए था हम उसका लाब नहीं उठा पाए लेकिन आज डिफेंस सेक्टर में टेक्नोलोजी के खेतर में भारत आगे बढ़ने का निरंतर प्रयास कर रहा है भारत आत्म निर्भरता के तरब कदम बढ़ा रहा है साथियों कोई भी मिशन पीपल्स पार्टिसिपेशन जन भागिदारी के बीना पूरा नहीं हो सकता सफल नहीं हो सकता इसलिए आत्म निर्भर भारत के दिशा में एक नागरिक के तोर पर हम सबका संकल्प, समर्पन और सयोग बहुत जरूरी है, अनिवारिया है आप लोकल खरीदेंगे लोकल के लिए वोकल होंगे तो समझेए आप देश को मजबूत करने में अपनी भूमी का अनिभा रहे है ये भी एक तरह से देश की सेवा ही है आप किसी भी प्रोफेशन में हो हर एक जगह देश सेवा का बहुत स्कोप होता ही है देश की आवशक्ता को समझते हुए जो भी कार्य करते हैं वो देश की सेवा ही होती है आपकी यही सेवा देश को कहीं न कहीं मजबूत भी करती है और हमें ये भी याद रखना है, हमारा देश जितना मजबूत होगा, दुनिया में शांती की संभावनाए भी उतनी ही मजबूत होगी, हमारी यहां कहा जाता है, विद्या विवादाय धनम मदाय, शक्ति ही परिशाम परिपीड नाय, खलत से साध हो, विप्रितम एतत, ज्ञानाय दानाय चरक्षणाय, अर्थात, अगर स्वभाव से दुष्ट है, तो विद्या का प्रयोक, व्यक्ति, विवाद में, धन का प्रयोक, गमन में, और ताकत का प्रयोक, दूसरों को तकलीव देने में करता है, लेकिन सज्जन की विद्या ज्ञान के लिए धन मदद के लिए और ताकत रक्षा करने के लिए इस्तमाल होती है भारत ने अपनी ताकत हमेशा इसी भावना के साथ इस्तमाल की है भारत का संकल्प है भारत के स्वाबिमान और संप्रभुता की रक्षा भारत का लक्ष है आत्म निर्भर भारत, भारत की परंपरा है भरोसा, मित्रता, भारत का भाव है बंदूता, हम इन्ही आदर्सों के साथ आगे बढ़ते रहेंगे. मेरे प्यारे देश्वासियों, कोरोना के संकटकाल में देश लोक्डाउन से बहार निकल आया है, अब हम अनलोक के दोर में हैं, अनलोक के समय में दो बातों पर भावत फोकस करना है, कोरोना को हराना और अर्थ ववबस्ता को मजबूत बनाना, उसे ताकत देना. साथियों, लोक्डाउन से ज़्यादा सतर्टा हमें अनलोक के दोरान बरतनी है, आपकी सतर्टा ही आपको कोरोना से बचाएगी. इस बात को हमेशा याद रखे, कि अगर आप मास्क नहीं पहनते हैं, दो गज की दुरी का पालन नहीं करते हैं, या फिर दूसरी जरूरी सावधानिया नहीं बरते हैं, तो आप अपने साथ साथ दूसरों को भी जोखिम में डाल रहे हैं. खास तोर पर घर के बच्चों और बुजुर्गों को, इसलिए सभी देशवासियों से मेरा निवेदन है, और ये निवेदन में बाहर बाहर करता हूँ, और मेरा निवेदन है कि आप लाप परवाही मत बरती हैं, अपना भी ख्याल रखिये और दूसरों का भी. साथियों, अनलोक के दौर में बहुत सी ऐसी चीज़े भी अनलोक हो रही हैं, जिन में भारत दसकों से बंदा हुआ था. वर्सों से हमारा माइनिंग सेक्टर लॉकडाउन में था, कॉमर्शियल आक्षन को मंजुरी देने के एक निर्ड़े स्थिती को पूरी तरह से बदल दिया है, कुछी दिन पहले स्पेस सेक्टर में एक्तिहासिक सुधार किये गए, उन सुधारों के जरिये वर्सों से लॉ बलकि देश टेक्नोलोजी में भी एडवांस बनेगा, अपने कुर्शिक शत्र को देखें, तो इस सेक्टर में भी बहुत सारी चीजें दसकों से लॉकडाउन में फसी थी, इस सेक्टर को भी अब अन्नौक कर दिया गया है, इस से जहां एक तरप किसानों को अपनी फसल कह पर भी किसी को भी बेचने की आजादी मिली हैं, वहीं दूसरी तरफ उन्हें अधीक रोण मिलना भी सुनिश्चित हुआ है, ऐसे अनेक श्यत्र हैं, जहां हमारा देश इन सब संकटों के बीश एतिहासिक निर्णे लेकर विकास के नए रास्ते खोल रहा है, मेरे प्यारे देश वास्यों, हर महिने हम ऐसी खबरे पढ़ते हैं और देखते हैं, जो हमें भावुक कर देती हैं, यह हमें इस बात का स्मरण कराती हैं, कि कैसे हर भारतिय एक दूसरे की मदद के लिए तत्पर है, वह जो कुछ भी कर सकता है, उसे करने में जुटा है, अरुनाचल प्रदेश की एक ऐसी ही प्रेरक कहानी मुझे मीडिया में पढ़ने को मिली, यहां सियाम जिले के मिरेम गाउं ने वो अनोखा कायर कर दिखाया, जो समुचे भारत के लिए एक मिसाल बन गया है, इस गाउं के कई लोग बाहर रहकर नोकरी करते हैं, गाम वालो उन्हें पहले से ही गाउं के बाहर क्वारंटीन का इंतिजाम करने का फैसला किया, उन्होंने आपस में मिलकर गाउं से कुछी दुरी पर 14 अस्थाई जोपडिया बना दी, और यह तै किया कि जब गाउं वाले लोटकर आएंगे, तो उन्हें इनी जोपडियों में कुछ दिन क्वारंटीन में रखा जाएगा, उन्हों जोपडियों में साउचाले, बिजली, पानी समेत, दैनीक जरुरत की हर तरह की सुविदा उपलब्त कराई गई, जाहिर है, मिरेम गाउं के लोगों के इस सामुहिक प्रयास और जागरुता ने सब का ध्यान अपनी और आकर साथियों, हमारी यहां कहा जाता है, स्वभावं न जहाति एव, सादुहु आपद गतोबी सन, करपुरह, पावक्स प्रुष्टह, सवरभं लबते तरा, अर्थात, जैसे कपूर आगमेत अपने पर भी, अपनी सुगंद नहीं छोड़ता, वैसे ही, अच्छे लोग, आप अपने गूर, अपना स्वभाव नहीं छोड़ते, आज हमारे देश की जो स्रम शक्ती है, जो स्रमिक साती है, वो भी इसका जीता जागता उधारन है, आप देखिए, इन दिनों हमारे प्रवासी स्रमिकों की, ऐसी कितनी ही कहानिया आ रही है, जो पुरे देश को प्रेणा दे रही है, यूपी के बारा बंकी में गाओं लोटकर आए मजदरों ने कल्यानी नदी का प्राकृतिक स्वरुप लोटाने के लिए काम शुरू कर गया, नदी का उधार होता देख, आसपास के किसान, आसपास के लोग भी उत्षाईत है, गाओं में आने के बाद, क्वार का इस्तमाल करते हुए, अपने आसपास के स्थित्यों को बढ़ला है, वो अधबूद है, लेकिन साथियों, ऐसे कितने ही किस्से कहानियां, देश के लाखों गाओं के हैं, जो हम तक नहीं पहुँच पाए हैं, जैसा हमारे देश का स्वभाव है, मुझे विश्वास है सा कि आपके गाओं में भी, आपके आसपास भी ऐसी अनेग घटनाएं घटी होगी, अगर आपके ध्यान में ऐसी बात आई हैं, तो आप ऐसी प्रेरग घटना को मुझे जुरूर लिखिए, संकट के इस समय में इस सकारात्म घटनाएं, ये कहानियां औरों को भी प्रेरणा देगी, मेरे प्यारे जैसवास्यों, कोरोना वाइरस ने निश्चित रुप से हमारे जीवन जीने के तरीकों में बढ़ला उला दिया है, मैं लंदन से प्रकासित, फाइनांशल टाइम्स में एक बहुती दिल्चस्प लेक पड़ रहा था, इसमें लिखा था, कि कोरोना का के दोरान, अद्रक, हल्वी समेत, दूसरे मसालों की मांग, एशिया के अलावा, अमेरिका तक में भी बढ़ गई है, पूरी दुनिया का ध्यान, इस समय अपनी इम्मिनिटी बढ़ाने पड़ है, और इम्मिनिटी बढ़ाने वाले इन चीजों का समन हमारे देश से है, हमे इनकी खासियत विश्व के लोगों को, ऐसी सहज और सरल भासा में बतानी चाहिए, जिसे वे आसानी जे समझ सकें, और हम एक हिल्दियर प्लैनेट बनाने में अपना योगदान दे सकें, मेरे प्यारे देश वासियों, कोरोना जैसा संकट नहीं आया होता, तो शायद जीव क्यों है, जीवन कैसा है, हमें शायद ये याद ही नहीं आता, कई लोग इसी वजह से मानसिक तनावों में जीते रहे हैं, तो दूसरी ओर, लोगों ने मुझे ये भी शेर किया है, कि कैसे लोगडाउन के दोरान, खुशियों के छोटे-छोटे पहलू भी उन्होंने जीव पारमपारी इंडोर गेम्स खेलने और पूरे परिवार के साथ उसका आनन लेने के अनुभव वेज़े हैं, साथियों हमारे देश में पारमपारी खेलों की बहुत समरुद्ध विरासत रही है, जैसे आपने खेल का नाम सुना होगा, पच्चीसी ये खेल तमिनाडु में, पल्नान, नुंगली, करणाटक में, अली, गुली, मने और आंध प्रदेश में वामन, गुंटलू के नाम से खेला जाता है, ये एक प्रकार का स्ट्रेटेजी गेम है, जिसमें एक बॉर्ड का उप्योग किया जाता है, इसमें कई खांचे होते हैं, जिनमें मौजूद गो साथियों, आज हर बच्चा साम सीजी के खेल के बारे में जानता है, लेकिन क्या आपको पता है, कि यह भी एक भारतिये पारमपारी गेम का ही रूप है, जिसे मोक्षपाटम या परमपदम कहा जाता है, हमारी यहां का एक और पारमपारी गेम रहा है, गुट्टा, बड़ खेलने के लिए त्यार, एक पत्तर हवा में उचा लिए, और जब तक वो पत्तर हवा में हो, आपको जमीन पर रखे बागे पत्तर उठाने रहोते हैं, आम तोर पर हमारे यहां इंडोर खेलों में कोई बड़े साधनों की जरूर नहीं होती है, कोई एक चौक या पत्तर ल गिरे खीच देता है, और फिर खेल शुरू हो जाता है, जिन खेलों में डाइस की जरूर परती है, कोडियों से या इमली के बीच से भी काम चल जाता है, साथियों मुझे मालूम है, आज जब मैं यह बात कर रहा हूँ, कितने ही लोग अपने बच्पन में लोट गये होगे कितनों को ही अपने बच्पन के दिन याद आ गये होगे, मैं यही कहूँगा कि उन दिनों को आप भूले क्यों है, उन खेलों को आप भूले क्यों है, मेरा घर के नाना, नानी, दादा, दादी, घर के बुजुद्गों से आग रहे हैं, कि नई पीडी में ये खेल आप पढ़ाई की बात आ रही है, तो बैलेंस बनाने के लिए, ओन लाइन खेल से मुक्ति पाने के लिए भी हमें ऐसे करना ही होगा, हमारी युवापीडी के लिए भी, हमारे स्टार्ट अप्स के लिए भी यहां एक नया अवसर है, और मजबूत अवसर है, हम भारत के पारंप ग्रूप में प्रस्थूत करें, उनसे जूरी चीजों को जुटाने वाले, सप्लाइ करने वाले स्टार्ट अप्स बहुत पप्लर हो जाएंगे, और हमें ये भी याद रखना है, हमारे भारतिय खेल भी तो लोकल है, और हम लोकल के लिए बोकल होने का प्रण पहले ही ले चुके हैं, और मेरे बाल सखा मित्रों, हर घर के बच्चों से, मेरे नन्य साथियों से भी आज मैं एक विशेस आग्रह करता हूँ, बच्चे आप मेरा आग्रह मानेंगे न, देखिए मेरा आग्रह है कि मैं जो कहता हूँ आप जुरूर करिए, एक काम करिए, जब थोड़ में जो भी बुजूर्ग हैं, उनका इंटर्व्यू रेकॉर्ड किरिए, अपने मोबाइल फॉन में रेकॉर्ड करिए, जैसे आपने टीवी पर देखा होगा न, कैसे पत्रकार इंटर्व्यू करते हैं, बस वैसा ही इंटर्व्यू आप कीजिए, और आप उनसे सवाल क्या करेंगे, मैं आपको सुझाव देता हूँ, आप उनसे जुरूर पूछिए, कि वो बच्पन में उनका रहन सान कैसा था, वो कौन से खेल खेलते थे, कभी नाटक देखने जाते थे, सिनेमा देखने जाते थे, कभी छुटियों में मामा के घर जाते थे, कभी खेत खलिहान म कैसे मनाते थे, बहुत से बाते आप उनको पूछ सकते हैं, उनको भी 40-50 साल, 60 साल पुरानी अपनी जिन्दगी में जाना बहुत आनंद देगा, और आपके लिए 40-50 साल पहले का हिंदुस्तान कैसा था, आप जहां रहते हैं वो इलाका कैसा था, वहां परिशर कैसा था, लोगों के तौर तरीके क्या थे, सब चीज़ें बहुत आसानी से, आपको सीखने को मिलेगी, जानने को मिलेगी, और आप देखें आपको बहुत मज़ाएगा, और परिवार के लिए एक बहुत ही अमुल्य खजाना, एक अच्छा वीडियो आल्बम भी बन जाएगा, साथियों, ये सत्य है कि आत्मकथा या जीवनी, आटोबायोग्राफी या बायोग्राफी, इतिहास की सच्चाई के निकर जाने के लिए बहुत ही उप्योगी माध्यम होती है, आप भी अपने बड़े बुजूरों से बाते करेंगे, तो उनके समय की बातों को, उनके बच सत्रीन मोका है कि बुजूर्ग भी अपने बच्पन के बारे में, उस दौर के बारे में अपने घर के बच्चों को बताएं, साथियों, देश के एक बड़े हिस्से में, अब मौनसुन पहुँच चुका है, इस बार बारिस को लेकर मौसम विज्याने भी बहुत उत्साहित हैं, बहुत उमीद जता रहा है, बारिस अच्ची होगी, तो हमारे किसानों की फसले अच्ची होगी, वातावन भी हरा भरा होगा, बारिस के मौसम में प्रकृती भी जैसे खुत को रीजूइनेट कर लेती हैं, मानो प्रकृतिक समसादनों का जितना दोहन करता है, प्रकृ अपनी धर्ती मां का साथ दें, अपना धाइत्व निभाएं, हमारे द्वारा किया गया थोड़ा सा प्रयास, प्रकृती को, परियावरन को बहुत मदद करता है, हमारे कई देश्वासी तो इसमें बहुत बड़ा काम कर रहे हैं, करनाटक के मंदावली में, एक 80-85 साल के भु कि कोई भी आश्चिर में पड़ जाएगा, 80-85 साल के कामेगोडाजी अपने जानवरों को चराते हैं, लेकिन साथ साथ उन्होंने अपने क्षेत्र में नए तालाब बनाने का भी बिड़ा उठाया हुआ है, वे अपने इलाके में पानी की समस्याओं को दूर करना चाहते ह इसलिए जल सवरक्षन के काम में, छोटे-छोटे तालाब बनाने के काम में जुटे हैं, आप हैरान होंगे कि 80-85 वसके कामेगोडाजी अब तक 16 तालाब खोच चुके हैं, अपनी मेहनत से, अपने परिश्रम से, हो सकता है कि जो तालाब उन्होंने बनाए हैं, वो बहुत बड़ा है, आज पूरे इलाके को इन तालाबों से एक नया जीवन मिला है, साथियों, गुजरात के वरोदरा का भी एक उधान बहुत प्रेरक है, यहां जीला प्रशासन और सानिये लोगों ने मिलकर एक दिलचर्ष पर मुहिम चलाई, इस मुहिम की वजह से आज वरोदर होने लगी है, एक अनुमान है कि इस वजह से हर साल अवसतन करीब दस करोल लीटर पानी बेकार बह जाने से बचाये जा रहा है, साथियों, इस बरसात में प्रकूरती की रक्षा के लिए, परियावरन की रक्षा के लिए, हमें भी कुछ इसी तरह सोचने की, कुछ करने की पहल करनी चाहिए, जैसे कई स्थानों पर गणेश चतुर्थी को लेकर तयार या शुरू होनी जा रही होगी, कैस बार हम प्रयास कर सकते हैं, कि एको फ्रेंडली गणेश जी की प्रतिमाये बनाएंगे, और उन्ही का पूजन करेंगे, क्या हम ऐसी प्रतिमाओं के पूज इन से बच सकते हैं, जो नदी तालाबों में विसरजित किये जाने के बाद, जल के लिए, जल में रहने वाले जीव जन्तों के लिए संकड बन जाती है, मुझे विश्वास है, आप ऐसा जरूर करेंगे, और इन सब बातों के बीश हमें ये भी ध्यान रखना है, कि उनके सीजन में कई बिमारिया भी आती है, कोरोना काल में हमें इन से भी बचकर रहना है, अवजवेदिक आउसदिया, काड़ा, गर्म पानी, इन सब का इस्थमाल करते रहिए, स्वस्त रहिए, मेरे प्यारे देश्वासियों, आज 28 जून को भारत अपने एक बुत्पुर दोर में देश का नेतुरत्व किया, हमारी ये पूर्व प्रधान मंतरी स्री पीवी नरसे राव जी की आज जन्म शताब्दी वर्ष की शुरुवात का दीन है, जब हम पीवी नरसे राव जी के बारे में बात करते हैं, तो स्वाबायू के रूप से राजनेता के रूप मे उनकी शबी हमारे सामने उभरती है लेकिन ये भी सच्चाई है तुवाने एक भाषाओं को जानते थे भारतिये विदेशी भाषाओं बोल लेते थे वे एक और भारतिये मुल्न्यों में रचे बसे थे तो दूसरी और उन्हें पश्चात्य साइत्य और विज्ञान का भी ज्ञान था वे भारत के सबसे अनुभवी नेताओं में से एक थे लेकिन उनके जीवन का एक और पहलू भी है और वो लेखनी है हमें जानना भी चाहिए साथियन नर्सिमाराव जी अपनी किशोर आवस्ता में ही स्वतंतरता अंदोलन में शामीन हो गए थे जब हैदराबाद के निजाम ने बंदे मातरम गाने की अनुमती देने से निकार कर दिया था तब उनके खलाब अंदोलन में उन्होंने भी सक्रिय रूप से हिस्सा लिया था उस समय उनकी उम्र सिर्फ 17 सार थी छोटी उम्र से ही सिमान नर्सिमाराव अन्याय के खलाब आवाज उठाने में आगे थे अपनी आवाज बिल्ण करने में कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ते थे नर्समा राव जी की त्यास को भी बहुत अच्छी तरह समझते थे बहुती साधान पुष्ट बुमी से उटकर उनका आगे बढ़ना सिख्षा पर उनका जोर, सिखने की उनकी प्रवुती और इन सब के साथ उनकी नेत्रुत्व शम्ता सब कुछ मरनी है मेरा आग्रह है कि नर्समा राव जी की जन्मुष्टाब्दी वर्ष में आम सभी लोग उनके जीवन और विचारों के भारे में जादा से जादा जानने का प्रयास करें मैं एक बार फिर उन्हें अपनी स्रद्धान ले अल्पित करता हूँ मेरे प्यारे देश वास्यों इस बार मन की बात में कई विशों पर बात हुई अगली बार जब हम मिलेंगे तो कुछ और नए विशों पर बात होगी आप अपने संदेश अपने इनोवेटिव आइडियाज मुझे जरूर भेजते रहिए हम सब मिलकर आगे बढ़ेंगे और आने वाले दिन और भी सकारात मखोंगे जैसा कि मैंने आज शुरू में कहा हम इसी साल यानि 2020 में ही बहतर करेंगे आगे बढ़ेंगे और देश भी नई उचाईयों को चूएगा मुझे भरोसा है कि 2020 भारत को इस दसक में एक नई दिशा देने वाला वर्ष शाबित होगा इसी भरोसे को लेकर आप भी आगे बढ़िए स्वस्त रहिए सकारात्मक रहिए इनी सुबकामनाओं के साथ आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद नवश्कार